हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आज मैं आपको इस तरह का बोड़ का सिंगल बोड़ का डिजाइन बताने जारें तो चलो स्टाट करते सबसे मैं प्लेन थोड़ा सा बना लिया है अब हम क्या करेंगे दो दो फंदों का गैप दिने दो फंदे बनाने और दो फंदों में हम सेटिंग कर लेते हैं इस तरह से अब लास्ट में हमारा एक फंदे का गैप बचा हुए था हम दो फंदों का गैप करके दो फंदे जो है थोड़ा आगे ट्रांसफर कर लेंगा इसके बाद हम त्री तीन सी लाइं या लगाएंगे वान टू है और एक जो है हम वेस्त दागी की लगाएंगे उसके बाद हम दूसरे वेस्त तकर दूसरे नबरलने पर जताओ जो है एक लूप बन रहे हैं को दूसरे पंदे में डालेंगे इस तरह मनें दूसरे वान गालींगा हम सारे फंदे जो खाली फंदे उनमें इस तरह से फंदे ट्रांस्फर कर लेंगे मुल कर लेंगे इस तरह से हम पूरी सिलाई चोई वह कंप्लीट कर लेंगे पूरे उस फंदे जितने भी फंदे हमारे खाली है और जो लास्ट वाला एक लूप भचा इसको भी हम फोल्ड कर लेंगे ताकि जब हम वेस्ट दागे को निकाले वह हमारे निकले ना और फिर आपको जितना चोड़ा बोडर बनाना होगा आप उतना बना सकते हो तो मैं अभी ट्वेल्ब से लेंगे लगाऊंगे अब हम जो हैं फंदे ट्रांसफर करने तो जो फंदे हमने उठाये वे थे तीसरे नम्बर के फंदे को जहां जो हमने फंदा उठाया था वहां से इस तरह से बना लेंगे वहां तक हमें चेन को खोल लेना है जहां से हमने फंदे ट्रांसफर किये थे सारे फंदे में इसी तरह से ट्रांसफर कर लेंगे बना लेंगे इस तरह से जितने भी फंदे हमने पलट के उठाए थे उतने इन फंदों को हम वैसे ही बना लेंगे दो दो फंदों का गाप बना के आप चाहओ तो वेस दागे को साथ साथ में भी निकाल सकते हैं या लास्ट में एक वार में ही निकाल सकते हैं और इसको फंदे को बनाते नहीं धियान रखना है कि जहां से हमने फंदों फोल्ड करके फिर नॉर्मल बनाना स्टार्ट किया वहीं तक हम इस फंदों खोलने हैं नीचे की जो फर्स टाइम में हमने फोर्स लाइन लगाई थी वह वाले फंदे नहीं खोलने हैं वैसे वह बनने भी नहीं वह पर बनाना हमें वहीं से है इसी तरह से हम सारा जोए बना लेंगे कंप्लीट कर लेंगे झाल इस तरह से हमने बना लिया अब वेश्टागा भी निकाल लिया भूक लगाए हम थोड़ा सा प्लेइन बना लेंगे इसको इस तरह से हमारा ये डिजाइन बन के तैयार है इस तरह से हमारा सिंगल बोर्डर बन गया अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छी लगए हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्रायब करें ठैंक क्यू